nsp scholarship 2024 का Online apply शुरू कर दिया गया है, जिसके अंतर्गत पचहत्तर हज़ार रुपये की राशि के लिए स्कॉलरशिप के लिए Online apply सभी छात्र और छात्राएं यहां पे कर सकते हैं। गर्ल्स बॉयज़ दोनों की ये राशि जो है वो यहां पे निर्गत की जाती है। फर्स्ट और सेकेंड डिवीजन दोनों वाले, चाहे वो टेंथ पास हो, ट्वेल्थ पास हो या स्नातक पास हो, सभी इसके लिए अपनी अपनी कैटेगरी के लिए Online apply करेंगे और फाइनली यहाँ पे इसका फ़ायदा उठाएंगे। पचहत्तर हज़ार रुपये की राशि के अंतर्गत यहाँ पे Online apply किया जाता है। सभी जाति के स्टूडेंट इसके लिए Online apply कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं क्या है प्रक्रिया, किस तरह से आप Online apply करेंगे, रजिस्ट्रेशन आपको किस तरीके से करना है, पूरी जानकारी देख लें स्टेप बाय स्टेप। मैं जैसे बताने जा रहा हूँ उस तरीके से आप करें और इसका फ़ायदा उठाएं और पचहत्तर हज़ार रुपये की राशि जो है वो अपने नाम कर लें। तो आइए जानते हैं पूरी प्रक्रिया कैसे आपको आवेदन करना है, पूरी डिटेल्स यहाँ पे समझ लीजिए। यहाँ पे पूरी प्रक्रिया समझेंगे कि टेंथ वाले कौन सा फॉर्म अप्लाई करेंगे, ट्वेल्थ वाले कौन सा फॉर्म अप्लाई करेंगे और जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं वो कौन सा फॉर्म अप्लाई करेंगे। राशि की बात कर ली जाए तो टोटल पचहत्तर हज़ार रुपये की राशि जो है इसके अंतर्गत आपको यहाँ पे दी जाती है। ठीक है, अब यहाँ पे समझेंगे post matric scholarship, pre matric scholarship, MCM और बेगम हजरत महल। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे हम बात कर ले पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप में, अगर आप टेंथ से ऊपर है यानी इलेवेंथ से लेकर ग्रेजुएशन तक में किसी भी क्लास में आप हैं, चाहे आप इलेवेंथ में हैं, ट्वेल्थ में हैं, है ना, या बीए कर रहे हैं, बीएससी कर रहे हैं या बीए बीएससी कर चुके हैं, तो आप पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के अंतर्गत यहाँ पे Online apply करेंगे। वहीं अगर आप टेंथ से नीचे हैं यानी आप नाइन्थ क्लास में पढ़ रहे हैं, टेंथ क्लास में पढ़ रहे हैं, तो प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप के अंतर्गत आप Online apply करेंगे। अल्पसंख्यक वालों के लिए एमसीएम स्कॉलरशिप है। ठीक है, और ये दोनों पोस्ट मैट्रिक प्री मैट्रिक जो है वो सभी जाति और सभी धर्मों के लिए है। बेगम हजरत महल जो है ये भी आपका जो है वो मुस्लिम के लिए है। ठीक है, और ये यहाँ पे देख रहे हैं जो post matric pre matric scholarship, ये सभी जाति सभी धर्मों के लिए ये दोनों स्कॉलरशिप। तो इन दोनों का जिक्र यहाँ पे आप समझेंगे कैसे आपको Online apply जो है वो यहाँ पे करना है। लिंक जो है वो यहाँ पे एक्टिव हो चुका है, तो डिटेल में यहाँ पे समझ लीजिएगा कि आपको प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप की बात करें तो पचहत्तर हज़ार रुपये से लेकर एक लाख तक की स्कॉलरशिप इसके अंतर्गत दी जाती है क्लास वन से क्लास टेन के सभी स्टूडेंट को। अगर प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करते हैं क्लास वन से लेकर क्लास टेन वाले तो, तो वहाँ पे आपको एक लाख की स्कॉलरशिप जो है वो यहाँ पे दी जाती है। वहीं बात कर लें पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप की, तो पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप में सभी छात्र आवेदन कर सकते हैं अगर उनके मार्क्स जो हैं वो 50% मार्क्स होने चाहिए, चाहे गर्ल्स हैं या बॉयज हैं। ठीक है, इसमें पचहत्तर हज़ार न्यूनतम राशि है और अधिकतम राशि जो है वो दो लाख है। पोस्ट मैट्रिक में अभी मैंने बता दिया कि अगर आप दसवीं से ऊपर हैं, ग्यारहवीं से लेकर ग्रेजुएशन तक कुछ किसी भी क्लास में हैं तो आप पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के अंतर्गत आवेदन करेंगे। जिस क्लास में आप हैं उस क्लास में आपका 50% मार्क्स होना चाहिए, यानी सेकेंड डिवीजन हो या फर्स्ट डिवीजन हो, आप Online apply इसके लिए कर सकते हैं। वही यहाँ पे हम बात कर लेंगे आगे mcm scholarship. तो mcm scholarship जो है इसमें आप ढाई लाख तक की स्कॉलरशिप मिलती है, लेकिन यह आपका अल्पसंख्यक को मिलती है, ठीक है। तो सभी का आपका प्रारूप सेम है, तो अल्पसंख्यक वालों के लिए दो एक्स्ट्रा स्कॉलरशिप यहाँ पे हो जाती है। अब यहाँ पे देखेंगे डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक की बात कर रहे हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको मांगा जाएगा। तो सबसे पहले आपके पास फोटोग्राफ्स होना चाहिए। वेरिफिकेशन जो है वो आपके जिस कॉलेज में पढ़ रहे हैं या जिस स्कूल में पढ़ रहे हैं वहाँ से वेरिफिकेशन जो है वो आपका किया जाएगा। उसके बाद इनकम सर्टिफिकेट जो है वो आपके स्टूडेंट के नाम पे होना चाहिए, यानी जिस विद्यार्थी का Online apply हो रहा है उसके नाम पे इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिएगा, ठीक है। उसमें उसका पापा यानी उसके पेरेंट्स का नाम रहेगा। उसके बाद self certified community certificate from applicant who has attained 18 years. अगर आप 18 साल से ऊपर के हैं तो सेल्फ अटेस्टेड सारे डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्टेड यानी सेल्फ आपका सिग्नेचर डॉक्यूमेंट पे रहना चाहिए। उसके बाद देखिएगा जो mcm वाले हैं तो mcm वालों को 50% से कम पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं और बाकी प्री मैट्रिक पोस्ट मैट्रिक भी 50% से कम पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। फी रिसिप्ट जो है करेंट कोर्स ईयर का, यानी जिस क्लास में आप पढ़ रहे हैं इलेवेंथ ट्वेल्थ है ना, जिस पे आप आवेदन करेंगे, जैसे मैंने बताया अभी प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक पे, तो उस जिस क्लास पे आप आवेदन करेंगे उसका फी रिसिप्ट जो है वो आपको वहाँ पे जमा करना है। यहाँ बैंक डिटेल्स की बात करें, बैंक डिटेल्स स्टूडेंट्स के नाम पे होना चाहिए। अगर स्टूडेंट छोटा है यानी कि उसका बैंक अकाउंट नहीं है तो उनके पेरेंट्स का भी चल जाएगा प्री मैट्रिक वाले में, लेकिन पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए जो आवेदन करेंगे वो उनका बैंक डिटेल्स जो है स्टूडेंट के नाम पे होना चाहिए। उसके बाद देखिएगा यहाँ पे आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको Online apply कैसे करना है, ठीक है। तो सीधे आपको मैं लेके चलता हूँ वेबसाइट पे, जहाँ समझेंगे किस तरह से आपको step by step online apply करना है। सारी डिटेल यहाँ पे मैंने पहले समझा दिया। Online करने के लिए सीधे आपको गूगल में आके यहाँ पे बिहार नोटिसेज डॉट इन जो है वो यहाँ पे सिलेक्ट करना है। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, जैसे स्टेप बाय स्टेप मैं आपको फिल करूँगा उस तरीके से आप बिल्कुल आप फ़ायदा उठाइएगा, क्योंकि पचहत्तर हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप है, गर्ल्स बॉयज़ सभी के लिए है। यहाँ पे देखिएगा थ्री लाइन पे आपको यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे सीधे आपको नीचे की ओर जाना होगा, जहाँ पे आपको nsp scholarship लिखा हुआ आएगा। इस nsp scholarship पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है।
nsp scholarship पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने nsp का पूरा पेज जो है वो खुलकर आ जाएगा। तो आप ऑनलाइन करने से पहले एक बार पूरी डिटेल्स यहाँ पे पढ़ लेंगे, जो जो डिटेल्स आपसे मांगे गए हैं तो पूरा डिटेल्स ज़रूर से पढ़ लीजिएगा। मैं सीधे आपको Online apply करके बता रहा हूँ किस तरह से आपको Online apply जो है वो यहाँ पे करना है। तो यहाँ पे पूरी डिटेल्स पढ़ लेंगे। तो पहले वीडियो को समझ लीजिए कैसे मैं यहाँ पे ऑनलाइन कर रहा हूँ। नीचे की ओर जाएंगे तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट लिंक जो है वो यहाँ पे मिलेगा। अब यहाँ पे ध्यान से समझिएगा कितने चरणों में आपका Online apply होगा। पहले यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो है आपको लॉगिन करना होगा। तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, पूरा प्रोसेस समझिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको पेमेंट स्टेटस जो है वो यहाँ पे आपको लगातार शो करता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे डायरेक्ट लिंक पे तो यहाँ पे आपका पेज खुलकर सामने आ जाएगा। अब यहाँ से अप्लाई नाउ यहाँ पे आपको क्लिक करना है कि वन टाइम ही रजिस्ट्रेशन आपका होता है, तो रजिस्ट्रेशन बिल्कुल ध्यान से कीजिएगा, गलती बिल्कुल नहीं कीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन यहाँ पे आपको क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिएगा यहाँ पे कुछ गाइडलाइन दिए गए हैं, तो गाइडलाइन मैंने पहले आपको समझा दिया है, वही आपको यहाँ पे समझा गया है। तो आप यहाँ पे दो चेक बॉक्स बना हुआ है, दोनों चेक बॉक्स पे आप यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पे आपको यहाँ पे आ जाना है। यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोलेगा अपना मोबाइल नंबर आपको डालने के लिए, मोबाइल नंबर डालेंगे। मोबाइल नंबर पे आपको ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे आपको फिल करना है, है ना। मैं बता रहा हूँ कि आप एक बार ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, एक मोबाइल नंबर और एक आधार कार्ड से एक बार ही रजिस्ट्रेशन होगा, इसलिए गलती बिल्कुल नहीं कीजिएगा, नहीं तो फिर आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे उस आधार कार्ड से, आपका एक बार रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो अब यहाँ पे जो कैप्चा कोड है, ये कैप्चा कोड यहाँ पे डालना होगा और यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करना होगा। तो ये आपका जो है वो यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे वेरीफाई कर लेना है। फिर आपको केवाईसी, ई केवाईसी करके आप लास्ट में फिनिश डिटेल्स पे क्लिक करके आप पूरा फिनिश जो है वो यहाँ पे कर लेंगे। उसके बाद देखिएगा सारा डिटेल्स आपका यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ पे बैक आएंगे तो यहाँ पे बोलेगा लॉगिन होने के लिए, यानी जो आपका आईडी और पासवर्ड यहाँ पे बन गया, एक बार आईडी पासवर्ड बनने के बाद जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल गया और पासवर्ड आपको मिल गया आपके मोबाइल नंबर पे, वो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिख रहा है वो कैप्चा कोड डालकर आप जो है वो यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे और जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए बोला जाएगा वो डॉक्यूमेंट जो मैंने शुरू में बताया वो यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा। तो ये आपका ऑनलाइन का प्रोसेस जो है वो यहाँ पे शुरू जो है इस तरह से आप ख़त्म कर लेंगे। उसके बाद आपको इतना कर लेने के बाद आपको पेमेंट ट्रैक स्टेटस पे आके आपको क्लिक करना होगा। यहाँ से आप पेमेंट ट्रैक स्टेटस पे आप क्लिक करेंगे तो जो आपने ऑनलाइन फाइनल सबमिट किया था तो यहाँ से आपको लॉगिन होकर, ठीक है, ध्यान देंगे, यहाँ पे आपको बैंक, जिस बैंक का नाम है उस बैंक का नाम यहाँ पे डालना है, इंटर बैंक अकाउंट का नंबर डालना है। उसके बाद जो आपका एप्लीकेशन आईडी होगा वो आपको एप्लीकेशन आईडी जो आप फाइनल फॉर्म सबमिट कर दिए उसका, और बर्थ वेरिफिकेशन जो यहाँ पे दिया गया है कैप्चा कोड के रूप में उसे यहाँ पे डालेंगे और सर्च पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ से आपको पेमेंट स्टेटस जो है लगातार जो है वो आपको देखना होगा और पचहत्तर हज़ार की राशि जो है वो आप अपने नाम कर लें। तो पूरी प्रक्रिया यहाँ पे समझा दी गई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जाइए फटाफट तरीके से अपने मोबाइल से भी आप अपना मोबाइल से भी आप Online apply कर सकते हैं।